फ्रेंड्स, आज मैं मेरे प्लांट के बॉक्स ओपन कर रही थी, अनबॉक्सिंग कर रही थी, तो इसका वीडियो बना के रखा था। सोचा कि आपके साथ भी मैं शेयर करूँगी। तो पहले ये सोच के ही किया था कि अच्छा हो बुरा हो जो भी होगा मैं प्रॉपरली आपको बताऊँगी। बट प्लांट्स लकीली बहुत ही अच्छा मिला है मुझे। और ये kolkata के एक nursery से मैंने ऑर्डर किया था। और एक्चुअली kolkata में नर्सरीज़ में ना वो खुद भी प्लांट ग्रो करते हैं, तो इसलिए बहुत ही अच्छा रहता है। उनका जो गाइड करते हैं, उनका जो सजेशन, उनका जो सॉइल, सब कुछ मतलब वो बता देते हैं, बहुत अच्छे से वो गाइड करते हैं। तो मैंने टोटल फोर प्लांट्स ऑर्डर किया था और जिस दिन मैंने ऑर्डर प्लेस किया उसके नेक्स्ट टू नेक्स्ट डे इलेवन और ट्वेल्व ओ क्लॉक मुझे ये मिल गया था। और पैकिंग भी बहुत अच्छी थी। तो मैं आपको सारे प्लांट्स अभी खोल के दिखाऊंगी, आप पैकिंग भी देख सकते हो। बहुत अच्छे से उन्होंने पैकिंग किया था। और उन्होंने बोला था कि प्लांट्स मिलने के बाद उसको आप कोई भी एक जहाँ पे पानी आता है जैसे वहाँ पे आप रख देना। ये मेरा आप देख सकते हो, ये पिंक एग्लोनिमा था और सिंगल प्लांट ही मिला था। मतलब मैंने सिंगल सिंगल ही ऑर्डर किया था। आप वहाँ पे बंच में भी ऑर्डर कर सकते हो, सिंगल में भी ऑर्डर कर सकते हो। सिंगल सस्ता पड़ता है, जैसे ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला था। तो पैकिंग भी बहुत अच्छी थी, प्लांट भी बहुत हेल्दी था और छोटा नहीं था, ऐसा नहीं कि बहुत छोटा सा प्लांट दे दिया, ऐसा नहीं था, सैपलिंग नहीं था, मैच्योर प्लांट ही था। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये। और उन्होंने मुझे जो बोला था ना कि प्लांट को मिलने के बाद एक दिन बाथरूम में या कहीं पे जहाँ पे पानी आता है, मॉइस्चर है, वहाँ पे फंगी साइड स्प्रे करके फिर उसको रखने के लिए। और ये था मेरा christmascactus वाइट वाला, ये एट्टी रुपीज़ लिया था उन्होंने। बट मैंने ना मतलब बेयर रूट देख के साथ ही साथ इसको रिपोर्ट कर दिया था। जो उन्होंने बोला था एक दिन उसको देना चाहिए उसके एडजस्ट करने के लिए वहाँ के एटमॉस्फेयर को। तो कुछ मतलब अभी भी मेरा प्लांट्स तो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं, पर देखती हूँ अगर अच्छे से फ्लावरिंग वगैरह हो तो ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसे मैंने केयर किया। एक ये मेरा मोस्ट वांटेड प्लांट था, ये था मेरा पिंक प्रिंसेस philadendron। ये बहुत दिनों से मैं ढूंढ रही थी और ये मुझे मिला वन फिफ्टी में, बट टोटल में उन्होंने टेन ट्वेंटी रुपीज़ मेरा डिस्काउंट भी किया था। और ये प्लांट तो प्रॉपर हाइट में था और सॉरी ये प्रॉपर हाइट था और हेल्दी भी था, बहुत अच्छा प्लांट, ये भी बहुत अच्छा प्लांट निकला। सबसे बड़ी बात ना, आप उनको भैया को पूछो कि कैसे सॉइल बनाना, क्या करना है एग्जैक्टली वो सारा कुछ बता देते हैं। और इसके बाद मेरा लास्ट है, ये भी मोस्ट वांटेड प्लांट था, nandini. ये मैंने एटी रुपीज़ में ही ख़रीदा है और बहुत छोटा नहीं है, सैपलिंग नहीं है, टू प्लांट्स है। कलर उन्होंने नहीं बता पाए क्योंकि उन्होंने बोला कि सारे मिक्स हो चुके हैं। तो ये टू प्लांट्स था, ये भी बहुत ही हेल्दी था। तो अगर आपको किसी को जानना है तो प्लीज़ कमेंट करना, मैं आपको एड्रेस दे दूँगी। और okay, bye, happy gardening and thanks for watching and please subscribe, share, comment. Bye.